तो जय हिंद दोस्तों। दोस्तों थंबनेल देख करके आपको सारा कुछ समझ में आ गया होगा कि आज हम टॉपिक पर बात करने वाले हैं एमपी पुलिस भर्ती के ऊपर। दोस्तों एमपी पुलिस भर्ती के बारे में मैं आपको एक बात बता दूं, अगर से आप अगर से फ्रेशर कैंडिडेट है और आप एमपी पुलिस में आवेदन करने का सोच रहे हैं तो दोस्तों ये वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा। मैं आशा दिलाता हूँ कि आपके सारे जो है doubt A to Z clear हो जाएंगे। तो सबसे पहली बात दोस्तों, बहुत सारे भाइयों के एक ये मैसेज है और मैसेज के साथ साथ डाउट है कि क्या इसे Other State वाले इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, जैसे कि जो है मैं जो है यूपी का छात्र हूँ, क्या mp police के लिए आवेदन कर सकता हूं? ये सारे सबके सवाल है। इसके साथ साथ इसमें एज क्या रहती है, हाइट, वेट, चेस्ट, ये सारा कुछ मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। और एक बात, अगर से एमपी स्टेट के भी छात्र इस वीडियो को देख रहे हैं तो आपको बता दूं ये वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आपका सारा डाउट जो है क्लियर हो जाएगा। और दोस्तों आपको जो है फॉर्म भरने से पहले ये वीडियो देखना चाहिए। मैं, मैं जानता हूँ कि जो फ्रेशर कैंडिडेट नहीं है, जो पुराने कैंडिडेट है उनके बारे में इनको पता है, लेकिन जो बहुत सारे बच्चे जो है अभी अठारह साल के हुए हैं और जो है mp police में अपना जो है करियर बनाना चाहते हैं तो उनके लिए वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। उनको जो है ए टू जेड जानकारी दोस्तों मैं यकीन दिलाता हूँ, और इस वीडियो पूरा देखते हैं तो कहीं और भटकने की जरूरत है नहीं। तो सबसे पहली बात दोस्तों कि इन्हें जो है ये फॉर्म को जो है कौन-कौन भर सकता है, तो मैं सारा कुछ बता दूँ। सबसे पहली बात तो एक बात बता दूँ कि जो ये फॉर्म है इसे यूपी वाले जो भाई है, यूपी वाले भाई भी इस फॉर्म को भर सकते हैं। अगर से आप यूपी स्टेट से है तो आप mp police की सात हज़ार चार सौ प्लस जो वैकेंसी आई है इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। और इसके पहली बात दोस्तों कि एज, हाइट, वेट, चेस्ट, ये सारा कुछ बताएं, बताऊंगा मैं आपको वीडियो में। तो चलते वीडियो में आगे बढ़ते हैं। और उससे पहली बात, अगर से आप चैनल पर नए हो तो पहले बात बता दूँ, सपोर्ट जरूर करिए क्योंकि हमारा छोटा चैनल है और आपका सपोर्ट करना बनता है। अब पहली बात, फॉर्म कब से स्टार्ट होने वाले हैं तो बता दूं, जिसको पता है अच्छी बात है, और जिसको नहीं पता है तो बता दूं छब्बीस जून से इसके फॉर्म स्टार्ट होने वाले हैं, यानी जो है स्टार्ट इसके फॉर्म हो चुके हैं। अब इसके बाद इसकी लास्ट डेट कब है तो बता दूं दस जुलाई इसकी जो है फॉर्म भरने की लास्ट डेट है। और इसकी परीक्षा कब से होंगी तो परीक्षा में बता दूं कि इसकी बारह अगस्त से जो है परीक्षा आपकी स्टार्ट हो जाएंगी। अब रही बात जो है एग्ज़ाम जो है शिफ्ट वाइज होंगी क्या, तो मैं बता दूं एग्ज़ाम आपकी शिफ्ट वाइज होंगी, दो शिफ्टों में आपकी एग्ज़ाम होंगी। अब रही बात कि क्या एग्ज़ाम में नेगेटिव मार्किंग होगी, तो मैं बता दूं आपके एग्ज़ाम में नेगेटिव मार्किंग बिल्कुल भी नहीं होने वाली है। और पहली बात बता दूं ये टोटल सात हज़ार चार सौ प्लस वैकेंसी आई है, जिसमें से दोस्तों सात हज़ार जो नब्बे है पद है वो जीडी के लिए है, कांस्टेबल जीडी के लिए, और बाकी जो है रेडियो ऑपरेटर के लिए है। अब रही बात अगली कि एलिजिबिलिटी क्या होना चाहिए, तो मैं आपको बता दूं कि आपके अगर से आप टेंथ पास, पास है तो आप जो है सात हज़ार नब्बे पोस्ट जो जीडी की है पुलिस की, उसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। और इसके अलावा अगर से आप रेडियो ऑपरेटर के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो मैं बता दूं उसके लिए आपका आईटीआई या कोई भी टेक्निकल सब्जेक्ट होना चाहिए, डिग्री डिप्लोमा आदि। अब इसके बाद कि इसके लिए क्वालिफिकेशन क्या है तो मैं बता दूं आप केवल टेंथ पास है तो अप्लाई कर सकते हैं। और, और अनुसूचित जो जनजाति होती है उनके लिए तो दोस्तों ओनली ऑन एट्थ पास ही इसका क्राइटेरिया रखा गया है। अब रही बात, जैसा कि बोला गया था कि मध्य प्रदेश शासन की सरकार ने भी बोला गया था कि अगर से कोई भी वर्दी वाली अगर से जॉब आती है तो हम सारी वर्दी वाली जॉब को जो है तीन साल की छूट देंगे क्योंकि कोविड के कारण। तो इसमें भी अच्छा खासा छूट दिया गया है एज में, जैसे कि बताया जा रहा है कि अठारह से छत्तीस साल तक इसकी एज है। तो आयु का भी आपका डाउट क्लियर हो गया होगा। अब रही बात इसका सिलेबस क्या है, तो मैं बता दूँ सिलेबस में तो इसमें जो है मैथ्स, रीजनिंग, जीके, आपका जीके जीएस और साइंस और एमपी पूछा जाता है। ये एमपी पूछा जाता है, जिसमें मैं बता, बता दूं अगर से मैथ्स की बात तो ओवरऑल मैं रेशो बताने वाला हूँ आपको। इसमें पैंतीस क्वेश्चन मैथ्स के पूछे जाते हैं और रीजनिंग के आपके पूछे जाते हैं तीस क्वेश्चन। और आपका अगर से बात की जाए जीएस प्लस आपका एमपी और इसके अलावा प्लस आपका करंट अफेयर, तो इसके टोटल पैंतीस क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और ये जो मैं मैंने बताया मैथ्स और रीजनिंग का जो है क्राइटेरिया चेंज हो जाता है, कभी हो सकता है कि पैंतीस क्वेश्चन रीजनिंग में पूछ ले और तीस क्वेश्चन मैथ्स में पूछ ले, तो ऐसा ये पैंतीस तीस और ये पैंतीस, ऐसा पैंतीस दूनी सत्तर और तीस आपका सौ सौ क्वेश्चन आपके आते हैं और सौ नंबर का पेपर होता है। अब इसके बाद दोस्तों अगली बात करेंगे कि पेपर कितने घंटे का होता है। तो मैं आपको बता दूं कि आपका पेपर ओनली ऑन दो घंटे का होता है और जिसमें दोस्तों आपके टोटल मार्क सौ होते हैं। अब रही बात दोस्तों इसमें नेगेटिव मार्किंग होती है क्या, तो बता दो इसमें नेगेटिव मार्किंग एक भी नहीं होती है, आपका जो है कोई भी नेगेटिव मार्क क्वेश्चन गलत करने पर नहीं कटता है। अब रही बात दोस्तों इसमें बहुत बड़ा बदलाव हुआ है, वो बदलाव है कि दोस्तों इससे पहले जो फिजिकल होता था एमपी पुलिस का आपकी रिटन एग्जाम के बाद, जैसे इस बार भी पहले आपका रिटन एग्जाम होगा उसके बाद ही आपका जो है फिजिकल होगा। तो पहले फिजिकल केवल क्वालिफाई नेचर का होता था, लेकिन आपको बता दूँ इस बार फिजिकल क्वालिफाई नेचर का नहीं है, आपके फिजिकल के भी सौ नंबर होंगे। जिस प्रकार आपका रिटन एग्जाम के सौ नंबर है उसी प्रकार फिजिकल के भी सौ नंबर होंगे। और सौ नंबर में दोस्तों एक क्राइटेरिया रखा गया है जो कि दोस्तों आप सरकारी रिजल्ट पर जाकर एमपी पुलिस का जो है ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लेंगे, तो वहाँ पर क्राइटेरिया रखा गया है कि जो फिजिकल में जो गोला फेंक होगा उसमें दोस्तों सात दशमलव दो छः किलोग्राम का जो है आपको गोला फेंकना होगा पुरुष उम्मीदवार को, और महिला उम्मीदवार को चार किलो का जो है गोला फेंकना होगा। आप ध्यान से नोट कर लीजिएगा अपने पास। अब उसके बाद दोस्तों दौड़ की बात करें तो दोस्तों सबसे पहले आपका गोला फेंक हो जाएगा, उसके बाद आपकी होंगी रनिंग। तो रनिंग दोस्तों पुरुष उम्मीदवार की 800 मीटर की रनिंग होगी। और दोस्तों 800 मीटर की रनिंग के लिए दोस्तों अगर से सबसे अगर से आप एक सौ चौबीस दशमलव दो सेकेंड में अगर से अपनी दौड़ पूरी करते हैं तो आपको पूरे में पूरे जो है नंबर दिए जाएंगे। और अगर से दोस्तों आप नहीं करते तो उसके यानी उसके अनुसार आपको नंबर दिए जाएंगे। अब महिला में महिला की दौड़ की बात की जाए
बात की जाए दोस्तों अगर से महिला उम्मीदवार की रनिंग की, तो महिला उम्मीदवार की रनिंग के लिए आपकी एक सौ छिहत्तर जो है सेकंड में आपको जो है रनिंग कंप्लीट करनी होगी, तभी उनको पूरे में पूरे चालीस नंबर जो है दिए जाएंगे। तो पहली बात जो है इसका जो क्राइटेरिया जो है इसमें जो आपकी है लॉन्ग जंप भी होने वाली है, तो आप ये सारा जो क्राइटेरिया है सरकारी रिजल्ट में एमपी पुलिस की जो वैकेंसी निकली है वहाँ पर आप चले जाइएगा और वहाँ से एमपी पुलिस का ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लीजिएगा। वहाँ पर आपको बता दिया गया है कि कितने जो है कितनी जो है एक्टिविटी करने पर आपको पूरे नंबर मिलेंगे और कितनी एक्टिविटी कम से कम करना पड़ेगा तभी जो है क्वालिफाई होगा, और उतनी एक्टिविटी कितनी एक्टिविटी ना करने पर क्वालिफाई नहीं किया जाएगा। ये सारा कुछ लिखा गया है, तो आप वहाँ देख लीजिएगा। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे कि फॉर्म कौन कौन भर सकता है और क्या कुछ यानी कितना हाइट वेट चेस्ट की बात अगर से की जाए तो हाइट आपका जैसे कि जानते हैं एमपी पुलिस में एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर हाइट मांगी जाती है ओबीसी कैंडिडेट के लिए, लेकिन आप अगर से विशेष जाति प्रजाति से अगर से बिलोंग करते हैं तो आपको छूट भी मिले जाएंगी।
और वेट का भी मैंने बता दिया। और दोस्तों इसके नोटिफिकेशन में भी दिया भी गया है वेट और चेस्ट का, जैसा कि रहता है कि 80 से 80 सेंटीमीटर आपका नॉर्मल होना और फुला करके पचासी सेंटीमीटर होना, ये ओबीसी कैंडिडेट के लिए। और दोस्तों अगर से आप विशेष जाति प्रजाति से बिलोंग करते हैं तो आपको चेस्ट में भी जो है रिलैक्सेशन दिया जाता है। दोस्तों आशा करता हूँ आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे और क्लियर हो गए होंगे तो दोस्तों ये दो ये वीडियो को अपने अन्य भाई तक भी शेयर कर देना, ताकि अगर से वो एमपी पुलिस का फॉर्म भर रहा हो तो उसको भी सारी जानकारी मिल सके। दोस्तों मिलेंगे जल्दी नए वीडियो में, और पहली बात सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा क्योंकि छोटा चैनल है और आपका सपोर्ट करना बनता है। अगर से छोटा चैनल नहीं रहता तो मैं खुद ही आपको नहीं बोलता। तो जय हिंद, जय भारत।